गुड इवनिंग दोस्तों आपका स्वागत है हेल्थ टुप्स के एपिसोड नमबर 20 में अंडे खाना सेहत के लिए बहुत फाइडे मन माना जाता है अंडे में पाई जाने वाले पोशक तत्व और गुण शरीर को हेल्दी रखने में बहुत ही मददगार होते हैं चाहिए बात किजाए फिटनेस फ्रीक की या जिम में वरकाउच करने वाले लोगों की सभी अंडों का पोखोट ही ज्यादा सेवन किया करते हैं सुबह नाष्टे की समय अंडे से बनी डिशेज हो या शाम में उबले हुए अंडे हो इसका सेवन स्वाध और पोश्चन से भर पूर होते हैं अंडे में प्रोटीन की परियाप्त मात्रा पाई जाती है इसके अलावा मिनरल्स और हाल्दी फैट भी अंडे में परियाप्त मात्रा में होते हैं अंडे में कोलेस्टरॉल की मात्रा बोखत ही ज्यादा होती है और यही कारण है कि अंडे के पीले भाग का कम सेवन करने की सलाह दी जाते है क्योंकि ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि संडे हो या मंडे रोज खाव अंडे लेकिन क्या आप जानते हैं कि रोजाना अंडे खाना सेहत के लिए फायदेमंद होता है या नहीं आईए इस वीडियो में विस्तार से इस बात पर हम चर्चा करते हैं अंडे में मौझूद प्रोटीन, वाइटमिन A, वाइटमिन B12, वाइटमिन D, कैल्शियम, जिंक और फॉलिट जैसे पोशक्तत्व शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं नियमित रूफ से अंडे का सेवन सेहत के लिए काफी फायदेमंद साबित बताया गया है लेकिन इसका बहुत ज्यादा सेवन भी कई बार आपकी सेहत को कमभी नुकसान भी पहुँचा सकता है बहुत ज्यादा अंडे खाने से आपके शरीर में गर्मी बढ़ सकती है और इसकी वज़ों से आपका पेट भी खराब हो सकता है नियमेत रूप से अधिक मातरा में अंडे खाने से आपको कई दूसरी समस्याओं का खत्रा रहता है ऐसे में आपको एक दिन में सीमित मातरा में अधिक अंडों का सेवन बिलकुल नहीं करना चाहिए आम तोर पर एक हल्दी व्यक्ति को रोजाना 2-3 अंडे का ही सेवन करना चाहिए ऐसे लोग जो जिम में वोक आउट करते हैं या फिर आथिलीट वगिरा है उन्हें प्रोटीन की थोड़ी ज्यादा जरूरत होती हैं तो ऐसे लोग दिन में 4-5 अंडे खा सकते हैं नियामेत रूफ से अंडे का सेवन करने माले लोगों को अंडे का सफे भाग ही खाना चाहिए इसके अलावा ऐसे लोग जिनको हाट या कोलेस्टरॉल से जुड़ी हुई कोई समस्या हो उन्हें दिन में सिर्फ 2 से ज्यादा अंडे नहीं खाना चाहिए तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि इस वीडियो में मिलने वाली जानकारी को आप सिर्फ अपने तक नहीं रखेंगे बलकि इसे अपने सभी दोस्तों और अपने आसपास के लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करेंगे तो दोस्तों आज की ये information आपको कैसी लगी हमें नीचे comment section में comment करके जरूर बताएगा और अगर विडियो पसंद आया हो तो विडियो को like और share करना ना भूले कर फिर मिलते हैं इसी समय रात के आठ पज़ूई अगले अपिसोड के साथ तपक के लिए दिजिए जासत धन्यवाद